ना मैं गिरा, ना मेरी उम्मीदों का मीनार गिरा, पर मुझे गिराने में कुछ लोग हर बार गिराए। जी हाँ, यही फ़लसफ़ा है आज के दिन, क्योंकि हर कोई मोदी जी और मोदी जी की सरकार को गलत साबित करने में और कहीं ना कहीं उनकी अच्छे कार्यों को पर्दा ढाकने में लगा हुआ है। जी हाँ, जैसे कि मैंने पहले भी कहा था कि जो हमारे विपक्षी दल हैं वो हमेशा ये दिखाते हैं हम लोगों को कि सरकार कुछ नहीं कर रही। जैसे कि लॉकडाउन से ठीक पहले, लॉकडाउन के दौरान उन्होंने ये बोला कि मज़दूर फंसे हुए हैं, उनको उनके घर भेज देना चाहिए ताकि वो अपने घर वालों से मिल लें। पर जब सरकार ने इस बात का निर्णय लिया और मजदूरों को घर भेजने लगे, उनके लिए ट्रेन की सेवाएँ शुरू करवाई गई, जिनको श्रमिक ट्रेन का नाम दिया गया, तो भारत की सबसे बड़ी, सबसे पुरानी पार्टी की अध्यक्षा ने आकर ये बोला कि हम मजदूरों को भेजने का किराया हम पे कर देंगे। कुछ स्टेट का नाम उन्होंने लिया या कुछ रेलवे सेंटर्स का उन्होंने नाम लिया। पर मज़े की बात यह है कि जो नोटिस होम मिनिस्ट्री ने निकाला था, उसमें यह था कि 85% किराया जो है वो रेलवे देगी। अब रेलवे अगर किराया दे रही है, इसका मतलब सरकार किराया दे रही है, और 15% जो किराया है वो राज्य सरकार को बियर करना था। पर मज़े की बात यह है कि उसके बावजूद भी कांग्रेस देगी। अब वो क्यों देगी और किसको देगी समझ नहीं आया। तो जब थोड़ा एनालिसिस किया गया इसके बारे में, देखा गया कि कौन नहीं पे कर रहा या किनसे किराया वसूला जा रहा है, तो ये देखा गया कि वो वो वहीं की गवर्नमेंट है जहाँ पर कांग्रेस की सरकार है। जी हाँ, ये मज़े की बात है। जब के होम मिनिस्ट्री के नोटिस में साफ-साफ लिखा गया था, no selling at the station, मतलब कि स्टेशन पे कोई टिकट नहीं बिक सकती थी, फिर भी किराया वसूला गया। और जिन्होंने किराया वसूला वो ही कह रहे हैं कि हम किराया अफोर्ड करेंगे। ये मज़े की बात। एक और पार्टी है किसी राज्य की जो खुद चारा जो घोटाले में विलिप्त हैं, उन्होंने बोला कि हम मजदूरों का किराया साझा करेंगे, पर वहाँ के चीफ मिनिस्टर ने उनको बता दिया कि हम 15% किराया हम बियर कर रहे हैं। तो ये है हमारा विपक्षी दल। मेरा सवाल आज के दिन उन लोगों से है जो ये कहते हैं कि मोदी जी की पॉलिसीज, उनकी राजनीति करने की तरीके सही नहीं हैं। तो आप एक बात का मुझे अगर उत्तर दे पाएँ, सब लोगों का ये कहना है कि धारा 370 हटाकर बहुत बड़ी गलती करी मोदी सरकार ने। तो क्या कांग्रेस ये बात मानने को तैयार है कि धारा 370 जब वो दोबारा से रूलिंग गवर्नमेंट बनेंगे, जब भी बने, तो क्या उसे रिवोक कर देंगे वो?
क्या कांग्रेस ये कहने को तैयार है कि राम मंदिर जो वो कहते हैं कि बीजेपी ने बनवाया, क्योंकि कांग्रेस ने हलफनामा दिया था कोर्ट में कि राम तो एग्जिस्ट ही नहीं करते, तो क्या कांग्रेस ये कहने को तैयार है कि हम उस सुप्रीम कोर्ट के आदेश के ऊपर स्टे लेके आएँगे या हम उसे चैलेंज करेंगे? जी नहीं, कांग्रेस नहीं लेके आएगी कभी भी, क्योंकि कांग्रेस को पता है कि ये जो निर्णय लिए गए हैं या जो कदम मोदी सरकार द्वारा उठाए गए हैं वो बिल्कुल ही सत्य हैं। वैसे ही जो लोकसभा इलेक्शन में मोदी जी के सामने हमारे भावी प्रधानमंत्री थे, उन्होंने अभी रिसेंटली शुरू किया कि वो कुछ बुद्धिजीवियों के साथ वार्तालाप करेंगे और देश की इकोनॉमी जो कि बहुत बुरे हालात में है, जी हाँ बहुत बुरे हालात में है देश की इकोनॉमी, पर देश की इकोनॉमी है क्या? हमारी इकोनॉमी पहले कौन से इतने बड़े आयामों पर थी जो अब इतने बुरे हालात में है? इस वक्त हर विकसित देश, US, UK, Spain, Germany, Italy, हर देश की इकोनॉमी ठप पड़ रही है। उसके बावजूद भी पहले क्वार्टर में भारत की इकोनॉमी जो है वो वन से टू परसेंट जीडीपी ग्रोथ पे होल्ड ऑन कर पाएगी। जब विकसित देश अपनी इकोनॉमी नहीं संभाल पा रहे तो हम भारत से कैसे उम्मीद कर सकते हैं कि वो संभाल पाएँगे? आज तो ये लग रहा है कि एक नया धर्म भारत में आविष्कार कर दिया गया है, उसे कहते हैं anti modi धर्म। जी हाँ, मेरी पिछली वीडियो पर कुछ लोगों ने मुझे डायरेक्ट मैसेजेस भेजे, कुछ ने मेरे यूट्यूब चैनल पे भी लिखा कि मैं मोदी भक्त हूँ और कुछ और श्लोक उन्होंने यूज़ किए जो मुझे डिलीट करने पड़े क्योंकि मेरा चैनल एक फैमिली चैनल ही है। तो उनको खास तौर से मैं बोलूँगा कि जब आप किसी के विरुद्ध जाते हैं तो आप उसे उतना ही सशक्त बनाते हैं। मैं मोदी जी के भक्त नहीं हूँ, पर उन, वो एक ऐसे इंसान हैं जिन्होंने ये बात कहने पे हर हिंदुस्तानी को मजबूर कर दिया है। श्री राम का वंशज हूँ मैं, गीता ही मेरी गाथा है, छाती ठोक के कहता हूँ भारत ही मेरी माता है। जी हाँ, हर इंसान, हर भारतवासी आज के दिन छाती ठोक कर ये बात कह सकता है, क्योंकि मोदी जी ने भारत माता की जय हर जगह, विश्व में हर स्तर पर की है।